हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे जीर ओईल परवल की सबजी तो चलिए सबसे पहले इसके इंग्रीडियन्स देख लेते हैं परवल एक कप जीरा एक टी स्पून प्याज एक कप अदरक और लस्टन का पेस्ट एक कप टमाटर प्योरी एक कप हल्दी एक टी स्पून धनिया पाउडर एक टी स्पून लाल मिर्च एक टी स्पून गरम मसाला एक टी स्पून नमप स्वाद के अनुसार तो चलिए अब देखते हैं इसको बनाते कैसे हैं एक पैन लेंगे और इसमें पानी के साथ परवल को डालें अब इसमें थोड़ा नमक डालेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए उबाल लेंगे परवल के उबल जाने के बाद एक पैन लेंगे और इसमें जीरा डालके इसे भूनेंगे जीरा भून जाने के बाद इसमें प्यास जालेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे अब इसमें अद्रक और लसन का पेस्ट जालेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे अद्रक और लसन का पेस्ट भून जाने के बाद इसमें हम टमाटर का प्योरी डाल कर इसे अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर पका लेंगे अब इसमें परवल का ही पानी डालेंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे अब इस पेस्ट के अच्छे से तयार हो जाने के बाद इसमें नमक डालेंगे और थोड़ा सा चलाएंगे अब इसमें उबले हुए परवल डालेंगे और इसे थोड़ी देर तक पका लेंगे हमारी जीरो एल परवल की सबजी बनकर तयार है